नमस्कार दोस्तों 31 डिस्मिल जमीन कितना काठा होगा ये सवाल क्या हुआ है और दूसरे सवाल है 12 डिस्मिल का आयत कैसे बनाएं बहुत ही आसान है इजी है दोस्तों पहले एक काठा ये काठा बराबर ये 1361 वर्ग फीट होता है और दूसरा काठा का मान भी देख लिजिए एक काठा ये काठा बराबर ये 600 वर्ग फीट भी होता है दो ही काठा से जानेंगे 31 गुडे 435.6 बराबर 13503.6 स्क्वार फीट बटे 1361 कर देजिए बराबर ये 9.92 काठा 31 डिसमिल बराबर 9.92 काठा लिख लिजिए 31 डिसमिल बराबर 9.92 काठा और 600 वर्ग फीट से इसी तरह भाग कर देजिए 13503.6 बराबर ये 22 डिसमिल लोग 506 काठा इतना काठा होगा दोस्तूं ये 600 वर्ग फीट के काठा से इस तरह से असानी से जान सकते हैं इजी तरीका से और देख लेजिए दोस्तों 12 डिसमिल का आयत कैसे बनाए ये 12 गुडे 435.6 कर देजिए बराबर ये 1 डिसमिल का वर्ग फीट का जमीन है 5227.2 स्क्वाइर एप्टी है इस तरह से बना लिजे आयत बनाएंगे तो ये आमने सामनी की भूजा ये बराबर कर दीजे 104.5 फीट और ये 50 फीट इजी तरीका दोस्तों असानी से ये 12 डिसमिल है इस तरह से असानी से बना सकते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब केजे विडियो को सेर केजे धन्यवाद